नमस्कार, जोहार, जय हिंद। आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। मुख्यमंत्री maiya samman yojana को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है। आप लोग देख सकते हैं maiya samman yojana को लेकर नोटिस जारी हो गया है। अगर आपके अकाउंट में अभी तक maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है तो आप लोग क्या करेंगे, इस नोटिस में सब कुछ लिखा गया है जो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर देखा जाए तो maiya samman yojana का तीन किस्त तक का पेमेंट अभी हो चुका है। किसी किसी के अकाउंट में मात्र एक ही किस्त का पैसा आया है, तो किसी को दो किस्त का पैसा मिला है, तो किसी को तीनों किस्त का पैसा मिल गया है, और बहुत कोई के अकाउंट में तो एक भी किस्त का पैसा नहीं आया है। तो अभी आप लोग क्या करेंगे, सब कुछ इस नोटिस में लिखा गया है, मैं आप लोगों को विस्तार से बताऊंगा। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, अभी हमारा दीपावली चल रहा था, इस समय भी बहुत कोई के अकाउंट में maiya samman yojana का पैसा भेजा गया। अब आगे छठ पूजा आएगा, छठ पूजा के समय भी maiya samman yojana का चौथी किस्त का पेमेंट किया जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले आप लोग इस मैसेज को देखिए। ये हमारा 30 तारीख का मैसेज है, 30 अक्टूबर का मैसेज है। देखिए 30 अक्टूबर को यानी कि दीपावली के समय 1000 रुपया यहाँ पर maiya samman yojana की जो राशि है भेजा गया है, यानी दीपावली के समय maiya samman yojana का पेमेंट हुआ है। अगर हम लोग यहाँ पर आगे देखें तो दीपावली के समय भी हमारा maiya samman yojana का पेमेंट हुआ और छठ पूजा के समय हमारा चौथी किस्त का पेमेंट होगा, और चौथी किस्त में आप लोगों को 1000 रुपया ही मिलेगा। चौथी किस्त में आप लोगों को 1000 रुपया ही मिलेगा। और पांचवी किस्त जो कि 10 दिसंबर से आना शुरू होगा, उस समय आप लोगों को 2500 रुपया दिया जाएगा। देखिए, ये जो दीपावली में 1000 रुपया भेजा गया था, ये किन किन महिलाओं को दिया गया है, सबसे पहले मैं आप लोगों को इस चीज़ को बता देता हूं, फिर आगे मैं आपको नोटिस भी दिखाऊंगा और सब कुछ विस्तार से बताऊंगा कि अभी आपको क्या करना है। तो देखिए, दीपावली के समय उन महिलाओं को पैसा दिया गया है जिनके अकाउंट में अभी तक 3000 रुपया नहीं आया था। 3 किस्त का पैसा जारी हुआ है, एक किस्त का 1000, तो 3 किस्त का टोटल 3000 रुपया हो जाता है। तो 3000 जिनके अकाउंट में नहीं आया था उनको दीपावली के समय ये 1000 की राशि दी गई है। सभी के अकाउंट में दीपावली के समय पैसा नहीं भेजा गया है, इसलिए हो सके आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है। छठ पूजा के समय हमारा चौथी किस्त का पेमेंट आएगा, उस समय सभी के अकाउंट में पैसा भेजा जाएगा। और ये जो छठ पूजा का जो पेमेंट है, मान के चलिए कि 6-7 नवंबर से इसकी जो राशि है मिलना शुरू हो जाएगा, यानी 6-7 नवंबर से हमारा चौथी किस्त का पेमेंट आना शुरू हो जाएगा। तो ये तो रहा पेमेंट का बात, लेकिन अब हम लोग बात करेंगे नोटिस का कि जो नोटिस आया हुआ है उसमें क्या बताया जा रहा है। अगर आपके अकाउंट में भी अभी तक maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है तो आप लोग क्या करेंगे, सब कुछ इस नोटिस में लिखा गया है।
इसको मैं अभी विस्तार से बताऊंगा। और इस प्रकार का जो नोटिस है हर एक जिला में आया है, हर एक जिला में इस प्रकार का नोटिस जारी किया गया है। जैसे आप यहाँ पर पलामू देख सकते हैं, लेकिन इस प्रकार का नोटिस हर एक जिला को दिया गया है, ऊपर से आया है ये नोटिस। देखिए यहाँ पर इस नोटिस में क्या बोला जा रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए थोड़ा वीडियो बड़ा होगा, आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। यहाँ पर जो भी चीज़ लिखा हुआ है एक एक करके मैं आपको पढ़ पढ़ के समझाऊंगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है विषय। क्या विषय है कि झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana के लाभुकों के असफल भुगतान के निराकरण के संबंध में, यानी कि जिनके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है, पैसा भेजा गया था लेकिन किसी कारणवश पैसा नहीं आया है, उन लोगों को क्या करना है। तो उन लोगों को सबसे पहले कुछ डॉक्यूमेंट्स रेडी करना है। कुछ डॉक्यूमेंट्स में जैसे कि जो लगता है आपका आधार कार्ड, आपका बैंक अकाउंट और आपका राशन कार्ड, बस इतना चीज़ें आपको यहाँ पर जुगाड़ करना है। तीन डॉक्यूमेंट्स जुगाड़ करिए, कहाँ जाना है और क्या प्रोसेस है आगे मैं आपको समझाता हूँ। तो देखिए इसमें लिखा गया है, उपयुक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana के लाभुकों को अक्टूबर 2024 का भुगतान किया गया। देखिए अक्टूबर का बात हो रहा है, जो अक्टूबर में जो आप लोगों को तीसरी किस्त का जो पेमेंट किया गया था, पेमेंट किया गया, परंतु कुछ लाभुकों का बैंक विवरणी के गलत प्रविष्ट के कारण भुगतान असफल हो गई है। पेमेंट तो भेजा गया, पेमेंट तो भेजा गया, लेकिन किसी कारणवश बैंक डिटेल में गलती होने के कारण जो पैसा है उनके अकाउंट में नहीं गया है। विदित हो कि उक्त योजना अंतर्गत स्वीकृत सभी लाभुकों को नवंबर माह का सम्मान राशि का भुगतान जल्द ही किया जाना है। नवंबर की जो राशि है, चौथी किस्त का जो पेमेंट है बहुत ही जल्द होगा। साथ ही साथ ऐसी सूचनाएं भी प्राप्त हो रही है कि आवेदनों की त्रुटिपूर्ण प्रविष्टि के कारण भुगतान नहीं हो पा रहा है। फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार का कुछ गलती हो गया है, जिस कारण यहाँ पर लाभुकों के अकाउंट में पैसा नहीं जा रहा है, जबकि आवेदिका उक्त योजना अंतर्गत लाभ की अर्हता रखती है। मन उनको ये लाभ मिलना चाहिए, लेकिन फॉर्म भरने में गलती के कारण यहाँ पर इस योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आगे क्या लिखा गया है, आगे यहाँ पर मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। देख लीजिए यहाँ पर आगे लिखा गया है, अतः बैंक से प्राप्त असफल डेटा को ईमेल के माध्यम से आपको उपलब्ध कराते हुए अनुरोध है कि अपने अपने क्षेत्रांतर्गत सेविका और सहायिका, देखिए जो सेविका होंगे और जो सहायिका होंगे, अभी मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगा, पहले चीजों को समझिए। सेविका और सहायिका के माध्यम से सूची के अनुरूप डोर टू डोर सर्वे कराते हुए संबंधित लाभुकों का आवश्यक सभी कागजात प्राप्त करते हुए आपसे समन्वय से उक्त समस्या का निराकरण हेतु आवश्यक कार्रवाई की जाए।
देखिए, इस अपडेट में ये बोला गया है कि मान के चलिए यहाँ पर आप दो काम कर सकते हैं, दो काम, पहला काम और दूसरा काम। मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि आपको क्या करना है एक्चुअल में। अगर मान के चलिए कि आपके अकाउंट में अभी तक maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है तो आपको करना क्या है, सारा डॉक्यूमेंट्स आप रेडी करिए। डॉक्यूमेंट्स में आपको राशन कार्ड, आपका आधार कार्ड और आपका बैंक अकाउंट, ये तीन डॉक्यूमेंट्स आप रेडी करिए। और आपके आंगनबाड़ी की जो सेविका होंगी, मतलब आप क्या करिए, आपके मतलब क्षेत्र के जो भी सेविका है या फिर जो भी सहायिका है, आप उनसे जाके मिलिए। किनसे मिलना है आपको, या तो सेविका से जाके मिलना है या फिर आपको सहायिका से जाके मिलना है। ये दोनों में से किसी से मिलिए और उनको बोलिए कि मेरा इस प्रकार का समस्या है, मेरे अकाउंट में अभी तक maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है, ये मेरा डॉक्यूमेंट्स है, आप इसको रखिए और क्या प्रॉब्लम हुआ है आप इसका निराकरण कराइए, सुधार करवाइए। यही चीज़ इस अपडेट में बोला गया है। या तो आप खुद उनके पास जाइए, खुद भी जा सकते हैं, लेकिन इस अपडेट में यह बोला गया है कि जो सेविका या फिर जो सहायिका होंगी ना, वो आपके दरवाजे में जाके आपका काम करेंगे। लेकिन इतना आप यहाँ पर इंतजार मत करिए। अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया तो आप खुद चले जाइए सेविका के पास या फिर सहायिका के पास, आप खुद जाइए और जो भी आपकी समस्या है उनको बताइए और एक बार आप फिर से दोबारा से उनको डॉक्यूमेंट्स दे दीजिए। ये काम अभी कर सकते हैं आप लोग। ऐसे तो सेविका और सहायिका डोर टू डोर का मतलब है कि आपके दरवाजे में जाकर काम करेंगे, इंतजार मत करिए, आप उनको डॉक्यूमेंट्स दे दीजिए, जो भी समस्या है आप उनको बता दीजिए। ये तो पहला काम आप ये कर सकते थे। दूसरा काम आप ये कर सकते हैं कि आप क्या करिए, या तो बीडीओ से जाके मिलिए या फिर आप सीओ से जाके मिलिए, ये दोनों में से आप किसी से भी मिल सकते हैं। पहला तो सेविका सहायिका वाला हो गया। दूसरा, या तो आप बीडीओ ऑफिस जाइए या फिर सीओ ऑफिस जाइए, यानी कि आप ब्लॉक चले जाइए, वहां पर जाने के बाद आप बीडीओ या फिर सीओ से मिलिए और आपकी जो भी समस्या है उस चीज़ के बारे में बताइए उनको कि आपके अकाउंट में पैसा नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा, आपको चेक करके बता देंगे और कुछ भी गलती हुआ है उस चीज़ का सुधार हो जाएगा। बहुत सारी महिलाएं भी जा रही है, इस अपडेट को मैंने आपको पहले भी दिखाया है, आप भी जाइए। अभी भी ब्लॉक में सुधार हो रहा है, नोटिस भी जारी हो गया है। अगर आपके अकाउंट में अभी तक maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है तो आप ये काम करवा सकते हैं। एक भी किस्त का पैसा नहीं आया है तब तो ये आप पक्का से पक्का कराइए। और अगर आपके अकाउंट में एक भी किस्त का अगर पैसा आया है तो आप अभी जो नवंबर में जो चौथी किस्त का पेमेंट आएगा उस समय तक आप लोग इंतजार करिए, आपके अकाउंट में भी पैसा आ जाएगा। और ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।